स्वागत है बच्चों आपका हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं व्हाट्सएप बेस्ड असेसमेंट, जो कि कक्षा आठ विषय साइंस का है और 11 सितंबर 2021 सप्ताह 10 का लिया गया है। तो देखते हैं पहला प्रश्न, सामग्रियों पर आरक्षी आवरण चढ़ाने अथवा रासायनिक दृष्टि से अवरोधी नलियों और धारकों के निर्माण में किसका विशेष उपयोग होता है? इसका उत्तर है पॉलीथीन। किसका उपयोग होता है? पॉलीथीन का। प्रश्न नंबर दो है, जहाँ तक संभव हो प्लास्टिक के उपयोग से क्यों बचना चाहिए? इसमें से हम देखते हैं सेकंड ऑप्शन, यह आसानी से अपघटित नहीं होती है, जिसके कारण पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। तो यह ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, जैव निम्नकरणीय पदार्थ क्या हैं? सेकंड ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा, वे पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा अपघटित हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, अजैव निम्नकरणीय पदार्थ के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है, आसानी से अपघटित हो जाते हैं। तीसरा ऑप्शन है इसमें, ये इसके लिए कथन सही नहीं है। निम्न में से कौन फाइव आर के अंतर्गत शामिल नहीं है? Reuse, reduce, recycle, restore. Restore इसमें शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन है, प्लास्टिक का उपयोग कम करना चाहिए क्योंकि यह पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती है। कौन सा कथन सही है इसमें से? पहला ऑप्शन सही है इसमें। यह कथन सही है कि प्लास्टिक का उपयोग कम करना चाहिए क्योंकि यह पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसमें नायलॉन का उपयोग नहीं किया जा सकता है? छानने वाले गत्ते में, पैराशूट के कपड़े में, ग्लाइडर की रस्सी में, बाल एवं बोतल साफ करने के वाले ब्रश में। तो नीचे की जो तीन ऑप्शन है उनमें सब में किया जाता है। पहला ऑप्शन इसमें होगा, छानने वाले गत्ते में नायलॉन का उपयोग नहीं किया जाता है। संश्लेषित रेशों का लाभ नहीं है, लाभ नहीं है। बाहर में हल्के होते हैं, वनों के संरक्षण में सहायक होते हैं, गर्मियों में बहुत जल्द गर्म हो जाते हैं। इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं ऑप्शन आएगा, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इस तरह से था यह कक्षा आठ विषय साइंस का व्हाट्सएप बेस्ड असेसमेंट, जो कि सप्ताह दस का था। आगे के असेसमेंट देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।